सत नाम शिरी वाहे गुरू साहिब जीयो परम सनमानियो गुरूरू गुरू खाल्सा सा संगची वाहे गुरू जी का खाल्सा वाहे गुरू जी की फते एक वारी शिरी गुरू अर्जन देव जी दे पास एक सिख ने आन के बेंती किती के हे सचे पाशा जी जेड़े लोग की आख देहन के मर के अगे स्वारग जान नरका वेच जाईदा है ते नाम दे जपन करके दुख प्राप्त नहीं हुंदा है सो किरपा करके दसो के एह किस तरह पता लगे के एह गल बिलकुल सची है ओस सिख दी गल सुणके सचे पाशा तानिशीर गुर अर्जन देव जी ने केहा के चंगा पाई तेनु इस गल दा उत्तर जरूर दे आंगे ता माहराजी ने ओस सिख नू एक दन रात दे समय वेच सुपने दे वांगू पखला जी में हुंदा है दखाया के ओह सिख अपने आपनों मौया होया वेखदा है ते उस दे संबंधिया ने उस दी दा किरया भी करद ती मगरों उस दे फुल भी गंगा विच पाए गए हन ते उस दा पंडारा भी रातो रात सुपने विच कीता गया ते दरगा विच तर्मराई दे पास उसनो ले गए जदो उस दे को लेके गए ता तर्मराई ने कहा के एह जीवता बड़ा पापी है पर हुन इसने महरा जीदा संकीता है इस करके इस दी उमर चार महीने वदाई जावे जे कर इस समय विच एह परमेशर जीनो याद करेगा ता इस दा पला हो जाएगा नहीं ता इसनो अग्ये ले जाके दखा देओ जिते कुम्भी नर्क विच जीव पए तड़फदे हन ओथे इसनो पाया जाएगा तरम राज दा हुकम सुनके उस दे बंदे ओस सेख नू उस दे करचाट गए जदो उस सेख दी नीद खुली ता ओह वाह गुरु आगदा होया ओठ बेठा जदो स्वेरे महराजी दी सेवा विच दर्शन कर्णवास्ते आया ता मत्था टेक के बैठ गया महराजी जानी जान सन महराजी ने कहा के दास सिखा वाह गुरु दे नाम दा प्रताब देख्या के नहीं सारी संगत नू दास के राद तेरे नल की गुजरी उसने कहा के माहराजी मैं मर गया सी ते एक ओतक देख्या के मेरे मरंदी मौलत चार मीने हो रखी गई ते तरमराजी ने कहा के माहराजी दा संग ते दर्शन तेनू होय हन इस करके चार मीने होर जियों दा रेंड देओ सो तुसी किर्पा करके मेरी उमर कुझ बदा देो ओस सेखदी गाल सुन के सचे पाश्या तानिश्री गुर अर्जन देव जी ने एक शबद्दा उचारन किता गौडी महला पंजमा बिन सिम्रन जैसे सरप आरजारी तियों जीवे साकत नाम बिसारी परमात्मा नालों टुटे होए मनोख ओस्त्रा ही हन जिमें सब दी उमर है उमर ता लंबी है पर सब सदा दूसरे नू डंग ही मार दा रेंदा है एसे तरह परमात्मा नालों टुटे होए मनोख परमात्मा दा नाम पुला आके सिम्रन तों बिणा वियर्थ जीवन ही जियों देहन मौका पणनते दुज्यानों डांग ही मार देहन एक निमक जो सिम्रन मैं जिया कोड दिनस लाक सदा थिर्थीया जिड़ा एक आख चमकन जितना समावी प्रमात्मा दे सिम्रन वेच गुजारया जाए ओह मानों लखा क्रोणा दिन जियों लिया क्योंकि सिम्रन दी बरकत नाड मनोखदा आत्मक जीवन सदा लई अडोल हो जान्दा है बेन सिम्रन त्रिग करम करास काग बतन बिष्टा महवास प्रभु सिम्रन तों खुज के होर होर कम करने फिटकार जोग ही हन जिमें कादी चौंज गांदवेची रंदी है तिमें सिम्रन हीन मनुखा दे मू निंदा आदक दे गांदवेची रंदे है बिन सिम्रन पए कूकर काम साकत बेसुआ पूत निना प्रभु दियातों खुज के मनोख लोग ते काम आदक विच फास के कुत्यां वर्गे कमा विच परविर्त रंदे हन प्रमात्मा नलों टुट होए मनुख वेश्वा इस्त्रियां दे पुत्रा मांग निलज हो जन्दे हन जीना दे प्योदा ना नहीं दस्या जा सकदा बिन सिम्रन जैसे सींग छतारा बोले कूर साकत मुख कारा प्रमात्मा दी याद तो खुंज के ओ तर्ती उते पार ही हन जे में छत्रियां दे सेरते सेंग प्रमात्मा नलों टुट होए मनुख सदा चूठ बोल दे हन ते हर्था मुकालख ही खट दे हन काफर चूठ भगदा है अते उसदा मुँ काला किता जान्दा है बिन सिम्रन गर धब की नयाई साकत थान प्रिष्ट फिराही सिम्रन तो खुंज के ओ खोते वांगी मलीन जीवन गुजार दे हन जिमें खोता सदा स्वा मिटी वेच लेट के खोश होंदा है राबदी बंदगी तो बगयर बंदा गदे वर्गा है पर मात्मा नालो टुटे होए मनोक को कर्मा वाले गंदे थाई ही फिरदे रंदे हन बिन सिम्रन कूकर हर काया साकत लोब भी बंद ना पाया सिम्रन तो खुंज के ओह मानो हलके कुते बन जान दे हन जैसनाल भी संकर दे हन उसनू लोब दा हलक चमेड दे हन राबदा टुटे होए मनोक लोब विच ग्रसे रंदे हन ओना दे राविच लखा रुपी एक मा के वी रोग नी पैसक दी बिन सिम्रन है आतम काती साकत नीच तिस कुल नहीं जाती राबदालो टुटे होया मनोक सिम्रन तो खुझा रहके आतमक मौत सहेड लेंदा है ओ सदा नीवे कमावल रूची रखदा है उस दी न उच्ची कुल रह जान दी है न उच्ची जात जिस पया किरपाल तिस सत संग मिलाया कहो नानक गुर जगत तर आया जिस मनोकुते परमात्मा दयावान हो जानदा है उसनो सा संगत वेच ले आके रडा लनदा है अंत वेच गुरुजी फर्मा रहे हन कि हे नानक इस तरह जगत नो गुरु दी रही संसार समंदर दे विकारां तो पार लंगा दा है सो सचे पाशा तानशिर गुर अरजन देव जी ने ओस सेखनू समझाया के अगे तेरी इतनी उमर गुजर गई है होन होर जियोंदा रहेंगा ता कीस वारेंगा नाम तो बिणा जियोना किसे कम नहीं सो सा संगजी ऐसली पुर्षनू हर वकत परमात्मा दे चरना दा त्यान करना चाईदा है पता नहीं जो केडा स्वास अंतदा है अते पजन्तों बेना जेडा जीवना है ओ बेयर्थ है साद के संग कलूखत हर है साद के संग नर्क पर हर है गुर्मुखा दी संगत विच मनुख अपने पाप नास करलन्दा है संता दी संगत करन दवारा कलंक तो ते जान्दे हन ते इस तरह नर्कांतों बच जान्दा है साद के संग इहां उहां सुहेला साद संग बिच्र थर मिला संता दी संगत विच्रय कि मनोख इस लोग ते प्रलोग विच सोखा हो जन्दा है अते प्रभु तो विच्डय होया मोड उसनू मिल पेंदा है तिन नाहे नर्क निवास नित सिमर प्रभ गुण दास ते जामना पिखे नैन सुन मोहे अनहत बैन हे पाई उनानू नर्काद निवास नहीं मिल दा जेडे मनोख गुणा देख जानने प्रभु दा सिमरन करके उसनू सदा अपने हिर्दे विच वसाई रख दे हन ते ओ मनोख आपनी आखा नाल जामराई नू नहीं देख दे जामानाल ओनानू वानी पेंदा जेडे मनोख एक रास वजरही सिफ्ट सलादी बंसरी सुन के उस विच मस्त रिंदे हन कबीर साहब अपने एक शब्द विच परमा रहे हन कबीर सुर्ग नर्ख ते मैं रहे हो साथगूर के प्रसाद कबीर साहब जी फुर्मा रहे हन हे कबीर अपने सद्गूर जी दी किर्पाना मैं स्वर्ग दी लालसा अते नर्ख दे डर्तों बाच गया हां मैं ता सदा ही परमात्मा दे सोने चर्णा दी याद दे हुलारे विच रेंदा हां अरंब अते अखीर विच मैं प्रबुदे कमल पैरा दी खुशी अंदर वस्दा हां हों याँ पुल्ना चुकांदी खेमा बक्षणी जी दासन वाग्या देओ वाह गुरु जी का खालसा वाह गुरु जी की फते